नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है Career Bit की इस फैमिली में। दोस्तों, उत्तर प्रदेश में Deled 2018 batch के लिए परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय PNP ने एक notification जारी किया है, जिसमें उनके internal marks से संबंधित सूचना मांगी गई है। दोस्तों, यदि आप भी Deled 2018 batch से रिलेटेड हैं और इन सभी मुद्दों से प्रभावित हो रहे हैं तो इस वीडियो के किसी भी पार्ट को बिना स्किप किए हुए बने रहें Career Bit के इस चैनल पर। आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोग को याद दिला दूं कि यदि आप Career Bit के इस चैनल पर नए हैं तो कृपया इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, ताकि जब भी किसी नए अपडेट के लिए मैं वीडियो बनाऊं तो उसका notification आपको समय से मिल सके। और अगर आपने इसे पहले से सब्सक्राइब कर रखा है तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए दोस्तों, मैं उस notification पर आपको लेकर के चलता हूँ और देखते हैं क्या कुछ सूचना मांगी गई है डाइट और प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस के द्वारा। देखिए दोस्तों, आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, ये 12 फरवरी 2019 को सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय द्वारा notification जारी किया गया है सभी जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान यानी डाइट को और समस्त निजी Deled प्रशिक्षण संस्थान को। सबसे पहले इसकी विश्वसनीयता की मैं बात करूं तो आप यहां पर नीचे राइट कॉर्नर पर मिस्टर अनिल भूषण चतुर्वेदी जी, जो कि मुख्य सचिव हैं परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय के, उनके सिग्नेचर देख पा रहे हैं, तो आप इस पर पूरा भरोसा कर सकते हैं। अब आइए देखते हैं इसमें कंटेंट क्या है। आप विषय देख सकते हैं, बीटीसी प्रशिक्षण 2013, सेवारत बीटीसी 2014 एवं बीटीसी 2015 प्रथम एवं द्वितीय सेमेस्टर की परीक्षा वर्ष 2019 एवं Deled प्रशिक्षण 2018 प्रथम सेमेस्टर के आंतरिक मूल्यांकन के अंक ऑनलाइन पूरित कर प्रिंट आउट प्रेषण करने के संबंध में। दोस्तों, अभी जो Deled 2018 batch के फर्स्ट सेमेस्टर की परीक्षा हुई है उसी से संबंधित internal marks जो कि प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस और डाइट के द्वारा दिए जाते हैं उनको भेजना है PNP को। दोस्तों, अब बात करते हैं कि कब तक डेट दी गई है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं Deled प्रशिक्षण 2018 प्रथम सेमेस्टर की लिखित परीक्षा 28/1 से 2/2/2019 तक संपन्न हो चुकी है। इसमें 28, 29, 30 आपका Deled 2018 batch first semester का था और उसके बाद से 31, 1 और 2 को 2017 batch सेकेंड सेमेस्टर का था। आगे पढ़ते हैं, यहाँ पर प्रोसेस बताया गया है कि कैसे ऑनलाइन डेटा फीड करना है। ये आपके लिए नहीं है, ये आपके डाइट या फिर प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस के लिए है। और यहाँ पर देख सकते हैं डेट दिया गया है 20/2/2019 से 2/3/2019 तक पूरी किए पूरित किए जाएंगे। मीन्स ऑनलाइन जो डेटा फीडिंग का प्रोसेस है वह 20 फरवरी से लेकर के 2 मार्च तक किया जाएगा।
इसके अलावा आप देख सकते हैं जो इसका प्रिंट आउट होगा, मीन्स जो भी ऑनलाइन डेटा फीड की जाती है उसको 20 मार्च 2019 तक हर हाल में अवेलेबल करा देना होगा इसकी हार्ड कॉपी PNP को। दोस्तों, ऐसी ही सूचनाएं सभी डाइट्स और निजी संस्थानों को जारी की गई हैं आपके internal marks को सेंड करने के लिए PNP कार्यालय को। दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। मैं उम्मीद करता हूं आप लोग को यह अपडेट पसंद आई होगी और ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट्स के लिए बने रहें Career Bit के इस चैनल के साथ। धन्यवाद।